Bombay High Court ने ये कहा कि सुशांत के चेहरे को देख के कोई भी अंदाजा लगा सकता है, कोई भी मेकआउट कर सकता है कि कितना sober, कितना, मतलब कहने का मतलब ये था कि कितने शरीफ, कितने अच्छे इंसान थे। तो वो सारे लोग जो सुशांत के ऊपर टिप्पणी किया करते थे उनके मुंह पे जोरदार तमाचा है ये, क्योंकि माननीय कोर्ट ने ये बात कह दी। तो ये सुन के हमें तो बहुत ठंडक पड़ी है, लेकिन बहुत सारे लोगों के जो कल उनको नींद नहीं आई होगी, बहुत सारे लोगों को टिप्पणी भी नहीं अच्छी लगी होगी। तो Rhea Chakraborty ने उनकी बहनों और उनकी फैमिली के ऊपर टारगेट किया था, इसके बावजूद वो फैसला भी सुरक्षित रख लिया गया और मुझे पूरा यकीन है उनके पूरे परिवार वो सारे के सारे बाइज्जत उससे बाहर आएंगे। किसी के भी एफआईआर करने से, सुशांत के परिवार के ऊपर उंगली उठाने से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जितने लोग हैं उनको सबको पता है कि सुशांत किस तरह का व्यक्ति था और कितना अच्छा इंसान था। अनिल देशमुख साहब, आपकी party के हो सकता है कुछ लोग फंस जाएं और आपकी पुलिस ने जो काम किया है, जो उन्होंने लिपापोती किया है, वो भी हो सकता है फंस जाए। तो आपको तो ये बिल्कुल भी नहीं मानना चाहिए और आपको तो ये मन्नत करनी ही नहीं चाहिए नए साल में 2021 में कि जल्दी से जल्दी ये केस सॉल्व हो जाए। हमें करना चाहिए, एसएसआरियंस को करना चाहिए कि सुशांत का केस जल्दी सॉल्व हो। लेकिन अगर आप अनिल देशमुख साहब जो वहाँ के गृह मंत्री, अगर आप कह रहे हैं तो आपको भी पता है कि जनता को पता है कि सुशांत और दिशा के केस में कौन कौन से लोग इन्वॉल्व थे, वहां की पुलिस ने किस तरीके से इस पर लिपापोती की थी, सुशांत के केसेस में क्या लूपहोल्स थे, कैसे इस केस को दबाने की कोशिश की गई थी। तो जितना भी ये कोशिश करें, देखिए कल कोर्ट ने सुशांत की तारीफ की, सरेआम तारीफ की, अखबारों में छपे। तो जितने लोग सुशांत के बारे में उल्टी सीधी बातें करते थे कि वो वो चरस लेता था, नशा करता था, उनके परिवार के बारे में बोलते थे, वो तो उनके मुंह पर एक जोरदार तमाचा कल कोर्ट ने खुद ही मार दिया है। महानायक जी ने दो दिन पहले एक ट्वीट किया जिसमें लोगों की हैसियत की कुछ बातें लिखी और कल ही किसी ने पीआईएल डाल दिया कि हुआ है जिनको खुद कोविड नाइन्टीन हुआ है, हमें नहीं चाहिए कि हम फोन करें किसी को और महानायक की आवाज आए, और वो भी उस व्यक्ति को जिसके घर में सबको कोरोना खुद हुआ है, उस पर ज्ञान देते हुए महानायक जी अपनी अच्छे लगते, तो आपकी आवाज हम क्यों सुने? इसका मतलब जनता आपकी आवाज भी नहीं सुनना चाहती। Sushant Singh राजपूत का केस दब गया, वो केस दबा ही नहीं है, केस तो चल रहा है, सीबीआई अपनी जांच कर रही है, लोगों को पता है कि अंदर क्या हो रहा है। सिर्फ नाम डिक्लेयर, मैं तो कह रही हूँ वो जिस दिन वो दिन होगा ना, जिस दिन डिक्लेयर होगा कि Sushant Singh राजपूत के साथ ये ये हुआ था, अब मैं तो उस दिन का वेट कर रही हूँ और मैं देखना चाहती हूँ कि लोगों की खुशी का ठिकाना नहीं होगा जिसके लिए लोगों का गुस्सा है। Rhea Chakraborty की कोई फिल्में देखेगा, Rhea Chakraborty को कोई पसंद करेगा? Rhea Chakraborty नेशनल टेलीविजन पे बैठ के जितने झूठ बोले हैं कि मैं ड्रग्स नहीं लेती, सुशांत ड्रग्स लेते थे, मतलब एक तरफ Bombay High Court ये कहता है कि वो चेहरे से sober लगते थे, शरीफ लगते थे, अच्छे इंसान लगते थे, कोई भी उनको देख के कह सकता है, और एक तरफ ये कहती है कि मैं और मेरा परिवार कभी ड्रग्स नहीं लेता था, ड्रग्स तो सुशांत लेते थे, मैं सुशांत के लिए ड्रग्स मंगाती थी। तो नेशनल टेलीविजन पे बैठ के जो आप लोग झूठ बोलते आए उसका तो पर्दाफाश हो ही चुका है। अब आपकी फिल्में तो कभी नहीं चलेंगी।
मैम, Sushant Singh राजपूत को लेकर आज Bombay High Court ने भी टिप्पणी की और उन्होंने भी कहा है कि Sushant Singh राजपूत के फेस को देखकर बता सकते हैं कि वो कितने अच्छे एक एक्टर थे और यहाँ पर जो उनकी बहनों के ऊपर जो कार्रवाई हो रही थी उस मामले को भी सुरक्षित रख लिया है कोर्ट ने।
देखिए, सबसे बहुत बहुत खुशी हुई सारे एसएसआरियंस को मैसी और वो सारे लोगों को जो सुशांत को अपने दिलों में रखते हैं कि कल Bombay High Court ने ये कहा कि सुशांत के चेहरे को देख के कोई भी अंदाज़ा लगा सकता है, कोई भी मेकआउट कर सकता है कि कितना sober, कितना, मतलब कहने का मतलब ये था कि कितने शरीफ, कितने अच्छे इंसान थे। तो वो सारे लोग जो सुशांत के ऊपर टिप्पणी किया करते थे उनके मुंह पर जोरदार तमाचा है ये, क्योंकि माननीय कोर्ट ने ये बात कह दी। तो ये सुन के हमें तो बहुत ठंडक पड़ी है, लेकिन बहुत सारे लोगों के जो कल उनको नींद नहीं आई होगी, बहुत सारे लोगों को टिप्पणी भी नहीं अच्छी लगी होगी।
और मैम ये भी बात है कि एक तरफ कोर्ट इस तरीके की बातें करता है और यहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जो ये सोच रहे थे कि Sushant Singh राजपूत का केस बंद हो गया, अब इस पर कोई कार्रवाई नहीं होगी, कोर्ट भी कोई जवाब नहीं दे रहा, इस तरीके की बातें भी सुनने को मिल रही थी।
देखिए, सबको ये बात लग रही है कि सब लोग बार बार ये सवाल पूछते हैं कि चार चार सेंट्रल एजेंसियां लगी हैं, इसके बावजूद सुशांत के केस में कुछ हो क्यों नहीं रहा है। लगातार हो रहा है मैसी, जिस तरीके से लगातार कभी ईडी की जांच हो रही है, कभी एनसीबी की छापेमारी हो रही है, कभी कुछ हो रहा है, कभी कुछ हो रहा है। आप देखिए रोज नई नई हेडलाइंस आ रही हैं। सीबीआई ने अभी तक केस क्लोज नहीं किया है, सीबीआई अपना काम कर रही है, लेकिन जो चार सेंट्रल एजेंसीज हैं वो लगातार लोगों को बुला के काम कर रही हैं। और जिस तरीके से कल पहली हियरिंग हुई है जब सुशांत के वकील जो विकास सिंह जी हैं वो बॉम्बे गए हुए थे, क्योंकि एक एफआईआर जो है सुशांत की बहनों ने जो उनके ऊपर हुई थी उसके लिए वो कोर्ट गई थी, जो डिसीजन है वो सुरक्षित रख दिया गया है। और जिस तरीके से Rhea Chakraborty ने उनकी बहनों और उनकी फैमिली के ऊपर टारगेट किया था, इसके बावजूद वो फैसला भी सुरक्षित रख लिया गया। और मुझे पूरा यकीन है उनके पूरे परिवार वो सारे के सारे बाइज्जत उससे बाहर आएंगे। किसी के भी एफआईआर करने से, सुशांत के परिवार के ऊपर उंगली उठाने से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जितने लोग हैं उनको सबको पता है कि सुशांत किस तरह का व्यक्ति था और कितना अच्छा इंसान था वो।
मैम सही बात कही आपने कि जिस तरीके से एजेंसियों को लेकर लोगों की तरफ से सवाल उठ रहे हैं और काफ़ी सारे ऐसे लोग भी हैं जो लोगों के मनोबल तोड़ने की बातें करते हैं। अगर हम सीबीआई की बात करें तो सीबीआई को लेकर अभी कुछ दिन पहले ही महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने भी टिप्पणी की थी कि आखिरकार सीबीआई अपनी क्लोज रिपोर्ट क्यों नहीं दे रही है, क्यों नहीं कुछ बता रही है। तो जिस तरीके से इन लोगों की तरफ से जो मनोबल तोड़ने की कोशिश की जा रही है।
देखिए अनिल देशमुख का साहब, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा है क्यों उनको इतनी जल्दी है कि सीबीआई अपना डिसीजन दे दे, क्योंकि अगर सीबीआई अपना डिसीजन दे देगी तो अनिल देशमुख साहब आपकी party के हो सकता है कुछ लोग फंस जाएं और आपकी पुलिस ने जो काम किया है, जो उन्होंने लिपापोती किया है, वो भी हो सकता है फंस जाए। तो आपको तो ये बिल्कुल भी नहीं मानना चाहिए और आपको तो ये मन्नत करनी ही नहीं चाहिए नए साल में 2021 में कि जल्दी से जल्दी ये केस सॉल्व हो जाए। हमें करना चाहिए, ऐसे सारियंस को करना चाहिए कि सुशांत का केस जल्दी सॉल्व हो। लेकिन अगर आप अनिल देशमुख साहब जो वहाँ के गृह मंत्री, अगर आप कह रहे हैं तो आपको भी पता है कि जनता को पता है कि सुशांत और दिशा के केस में कौन कौन से लोग इन्वॉल्व थे, वहां की पुलिस ने किस तरीके से इस पर लिपापोती की थी, सुशांत के केसेस में क्या लूपहोल्स थे, कैसे इस केस को दबाने की कोशिश की गई थी। तो जितना भी ये कोशिश करें, देखिए कल कोर्ट ने सुशांत की तारीफ की, सरेआम तारीफ की, अखबारों में छपे, तो जितने लोग सुशांत के बारे में उल्टी सीधी बातें करते थे कि वो वो चरस लेता था, नशा करता था, उनके परिवार के बारे में बोलते थे, वो तो उनके मुंह पर एक जोरदार तमाचा कल कोर्ट ने खुद ही मार दिया है। तो वो सारे लोग जो सुशांत के बारे में उल्टा सीधा कहते थे उनका मुंह बंद हो गया कल।
मैम महाराष्ट्र सरकार का जिस तरीके से रवैया रहा है Sushant Singh राजपूत के केस में और उसके बाद अपनी छवि को या फिर लोगों को बरगलाने के लिए अनिल देशमुख इस तरीके का बयान देते हैं, पर यहाँ पर इनका बयान इन्हीं के ऊपर भारी पड़ गया, क्योंकि लोगों का ये कहना था आखिरकार आपको जल्दबाजी क्यों है, क्योंकि जितनी तरीके से सबूतों के साथ टेम्परिंग की गई है आखिरकार उन चीज़ों को ढूंढने में टाइम तो लगेगा। इस तरीके की बातें थी सोशल मीडिया पर लोगों की।
बिल्कुल भाई, क्योंकि जब तक Mumbai पुलिस के पास ये केस था और इसके बाद जब सीबीआई तक ये केस पहुंचा है, सीबीआई को ये केस जाए इसके लिए कोर्ट, देश की सबसे बड़ी कोर्ट जाना पड़ा लोगों को। उसके बीच में जो समय था मैसी, सबको पता है कि वो पंद्रह दिन, बीस दिन, दो महीना किस तरीके से सबूतों के साथ छेड़छाड़ हो गई, किस तरह से सुशांत के फ्लैट को खुला छोड़ा गया कि जितने सबूत बचे हैं उसको भी आप आइए आप नष्ट कर दीजिए। अब तो मैं नया सुन रही हूँ कि सुशांत का जो फ्लैट है शायद वो सेल पे भी है, जिस तरह से सोशल मीडिया पे खबरें आ रही हैं। तो एक जगह मुझे याद है कि एक जगह यहाँ पे एक शशि थरूर जी की जो पत्नी थी उनका जब केस होता है तो तीन साल तक आप लीला होटल का वो कमरा नहीं खोलने देते हैं और एक तरफ तीन महीने बाद वो उस कमरे को पेंट भी कर दिया जाता है, इस सेल पे भी वो फ्लैट जो है आ चुका है। तो जो टेम्परिंग इन्होंने की थी सबूत के साथ, उसको ढूँढने में जरूर समय लगेगा, लेकिन सारे सबूत सीबीआई को, सेंट्रल एजेंसीज को जरूर मिलेंगे, क्योंकि देश की बहुत बड़ी एजेंसीज इस पे काम कर रही हैं। और लाखों करोड़ एजेंसीज की भी बात छोड़ दो, मैं तो कर्मा पे बिलीव करती हूँ, भगवान पे बिलीव करती हूँ, और सुशांत खुद भगवान के बहुत बड़े भक्त थे। तो इतने करोड़ों लोगों के दिलों की जो वो, वो मन्नत है जो लोग सुशांत के लिए मान रहे हैं, वो देखिए खाली नहीं जाएगी।
और मैम यहाँ पर ये भी बात है कि जितनी तरीके से लोगों का ये है कि मनोबल तोड़ना या फिर सीबीआई को लेकर पचास तरीके से सवालों को उठाना, पर सीबीआई हो, एनसीबी हो या फिर ईडी हो, लगातार छापे मार रही है, लगातार लोगों को समन दिए जा रहे हैं। और अभी कुछ दिन पहले ही एनसीबी ने Sushant Singh राजपूत की एक्स मैनेजर यानी कि श्रुति Modi को समन किया था और छह घंटे तक उनसे पूछताछ हुई थी। तो यहाँ पर ये भी बातें हैं कि काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इनके द्वारा सामने आई होंगी।
देखिए, बिल्कुल एनसीबी लगातार छापेमारी मारी, जिससे आपने कहा कि श्रुति Modi को बुलाया गया था जो उनकी एक्स मैनेजर थी, तो छह घंटे अगर बुला के उनसे सवाल जवाब किए तो बहुत से सवालों का जवाब उन्होंने दिया होगा, बहुत से सवालों का जवाब नहीं दिया गया होगा, क्योंकि आपको पता है कि सुशांत के केस में तो बहुत सी चीजें स्क्रिप्टेड हैं, एक बहुत बड़ी स्क्रिप्ट लिखी गई है, लेकिन आप झूठ कब तक बोल पाएंगे? एनसीबी लगातार आपके पीछे पड़ी हुई है, ईडी की जांच लगातार चल रही है। संजय राउत जी की पत्नी से पचास सवाल जो पूछे गए हैं वो भी उनसे सवाल पूछे जा रहे थे। हाँ, ईडी अपने सवाल पूछ रही है, सीबीआई अपने सवाल पूछ रही है, एनसीबी अपने सवाल पूछ रही है, एनआईए की भी जांच चल रही है, जो अंडरवर्ल्ड के पैसे Bollywood में लगते थे उसकी भी जांच चल रही है। तो Bollywood का वो जो एरा था, जो गोल्डन एरा था, जब बिल्कुल ये बिल्कुल महानायक की तरह जी रहे थे, बड़े बड़े सुपरस्टार करोड़ों रुपए कमा रहे थे, वो खत्म हो गया। आज तो इनके जो कलर्स चैनल पे जो दो, दो चार बड़े शोज हैं वो तक नहीं चल रहे हैं, कुछ भी नहीं चल रहा है। Bollywood कितने हथकंडे अपने अपना ले रहा है। महानायक जी ने दो दिन पहले एक ट्वीट किया जिसमें लोगों की हैसियत की कुछ बातें लिखी, और कल ही किसी ने पीआईएल डाल दिया कि हुआ है जिनको खुद कोविड नाइन्टीन हुआ है, हमें नहीं चाहिए कि हम फोन करें किसी को और महानायक की आवाज आए, और वो भी उस व्यक्ति को जिसके घर में सबको कोरोना खुद हुआ है, उस पर ज्ञान देते हुए महानायक जी अपनी अच्छे लगते, तो आपकी आवाज हम क्यों सुने? इसका मतलब जनता आपकी आवाज भी नहीं सुनना चाहती। आप लोगों की हैसियत नाप रहे थे, देखिए लोग खुद आपकी हैसियत नापने लगे।
अगर हम Sushant Singh राजपूत के केस की फिर से अगर हम बात करें तो Sushant Singh राजपूत के केस में जितनी तरीके से चीज़ें हमारे सामने देखने को आई हैं और जिस तरीके से हमारी जो चारों एजेंसियां हैं जो Sushant Singh राजपूत के केस में लगी हुई हैं, तो यहाँ पे उन लोगों की कितनी ज़्यादा मुसीबतें बढ़ने वाली हैं जो ये सोच रहे थे कि केस बंद हो गया, सीबीआई ज़्यादा छानबीन करके कुछ चीज़ें आगे नहीं रख पाएगी या फिर ईडी हो या फिर एनसीबी, ये छानबीन नहीं करेंगे। पर अब जैसे हमें देखने को मिल रहा है कि सारी की सारी एजेंसियाँ छानबीन करने में लगी हुई हैं।
वैसे देखिए 2021 मैंने परसों ट्विटर पे लिखा था कि 2021 न्याय साल होगा, और ये महीना बहुत इंपॉर्टेंट है हम लोगों के लिए, क्योंकि इस महीने में Sushant Singh राजपूत का जन्मदिन है। तो आज 21 तारीख को अगर हम, हम 21 तारीख अगर सोचें तो सोचो कि उसके परिवार, उसके पिता, उसकी बहनें, वो ऐसे सारी उनकी क्या हालत होगी जब 21 तारीख आएगा। तो मुझे लगता है कि वो देश, वो पूरा देश, पूरा विदेश, सारे लोग वो बैठे हुए हैं 21 तारीख के आस में कि शायद उसके जन्मदिन से पहले कोई बड़ा फैसला आ जाए, कोई नई चीज़ हो जाए। और मुझे पूरा यकीन है कि देश की बड़ी एजेंसियां लगी हुई हैं, 2021 न्याय का साल होगा और जनवरी जनवरी में आप देखिएगा कि दो चार बड़ी खुशखबरियां आपको मिलेंगी। और वो जितने लोग ये सोच रहे थे कि सुशांत का केस तो ठंडे बस्ते में चला गया, नहीं भाई साहब, जो हमारी एजेंसीज हैं वो काम कर रही हैं और जो आप फांसी का फंदा तैयार है उन सारे लोगों के लिए गिरेबान तक सीबीआई पहुंच चुकी है और सीबीआई को सिर्फ डिक्लेयर करने की जरूरत है, मैसी अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में नाम लेने की बस जरूरत है। बाकी तो हमें पता ही है कौन इसके पीछे था, कितने चूजे, कितने लोग इसके पीछे थे, हमें तो सब पता है। तो आप हो सकता है लेट आए जरूर, हम सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस का वेट कर रहे हैं कि एम्स अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस करे, सीबीआई अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस करे।
और मैम ये भी बात है कि सीबीआई जिस तरीके से काम कर रही है और सीबीआई को लेकर तमाम तरीके से सवाल उठाए जाते हैं और अभी कुछ दिन पहले ही सीबीआई ने जवाब दिया था सुब्रमण्यम स्वामी को और उन्होंने कहा था कि केस अभी और जांच अभी चल रही है।
बिल्कुल, क्योंकि बार बार इस तरह की चीज़ें देखिए मनोबल बढ़ाने के लिए, मनोबल घटाने के लिए और ये अपने आप को बढ़ाने के लिए और एस एस आर को कहीं ना कहीं दबाने के लिए, हमारा मेंटल, हमें मेंटली वीक करने के लिए, परेशान करने के लिए और हमारे बीच में भी फूट डालने की मैं देख रही हूँ कि सोशल मीडिया पे भी कोशिश हो रही है कि एस एस आर को तोड़ा जाए, एस एस आर को तोड़ा जाए। और अभी तो मैंने देखा कि Rhea Chakraborty के लिए शायद एक डायरेक्टर प्रोड्यूसर है जिन्होंने लिखा कि फिल्में आने वाली हैं उनकी, चेहरे या कोई फिल्म इनकी है, तो मुझे तो पता नहीं कि इनकी फिल्म कितनी चलेगी कितनी नहीं चलेगी। जिसके चेहरे को लोग देखना नहीं चाहते उसके ऊपर फिल्म बनाने के बाद कितने लोग उस फिल्म को देखेंगे। और जितने लोग ये सोचते थे कि Sushant Singh राजपूत का केस दब गया, वो केस दबा ही नहीं है, केस तो चल रहा है, सीबीआई अपनी जांच कर रही है, लोगों को पता है कि अंदर क्या हो रहा है। सिर्फ नाम डिक्लेयर, मैं तो कह रही हूँ वो जिस दिन वो दिन होगा ना, जिस दिन डिक्लेयर होगा कि Sushant Singh राजपूत के साथ ये ये हुआ था, अब मैं तो उस दिन का वेट कर रही हूँ और मैं देखना चाहती हूँ कि लोगों की खुशी का ठिकाना नहीं होगा, क्योंकि वो दिन बहुत बड़ा दिन होगा हमारे लिए।
मैम अभी जो आपने Rhea Chakraborty की बात की और उनकी मूवी की बात की, जिस तरीके से डायरेक्टर Rhea Chakraborty को ले रहे हैं और उन्हें मूवी में ले रहे हैं, क्या सोच के ये डायरेक्टर मूवी में ले रहे हैं? क्योंकि आपने देखा होगा कि जिन लोगों ने Sushant Singh राजपूत के मामले में आवाज़ नहीं उठाई थी, लोग तो उन तक का बहिष्कार कर रहे हैं, तो फिर इस आने वाली मूवी का क्या होने वाला है?
देखिए, जब कौन बनेगा करोड़पति और बिग बॉस जैसे सीरियल्स को लोगों ने पसंद नहीं किया, जब महानायक को के वो सीरियल के लिए जो 9 बजे लोग बैठ जाते थे कौन बनेगा करोड़पति देखने, लोग उसको नहीं देख रहे हैं, तो आपको लगता है कि सुशांत के केस में डायरेक्ट जिसके लिए लोगों का गुस्सा है, Rhea Chakraborty की कोई फिल्में देखेगा, Rhea Chakraborty को कोई पसंद करेगा? Rhea Chakraborty नेशनल टेलीविजन पे बैठ के जितने झूठ बोले हैं कि मैं ड्रग्स नहीं लेती, सुशांत ड्रग्स लेते थे, मतलब एक तरफ Bombay High Court ये कहता है कि वो चेहरे से sober लगते थे, शरीफ लगते थे, अच्छे इंसान लगते थे, कोई भी उनको देख के कह सकता है, और एक तरफ ये कहते हैं कि मैं और मेरा परिवार कभी ड्रग्स नहीं लेता था, ड्रग्स तो सुशांत लेते थे, मैं सुशांत के लिए ड्रग्स मंगाती थी। तो नेशनल टेलीविजन पे बैठ के जो आप लोग झूठ बोलते आए उसका तो पर्दाफाश हो ही चुका है। अब आपकी फिल्में तो कभी नहीं चलेंगी, आपको कोई बहुत बड़ा प्रोड्यूसर डायरेक्टर भी लॉन्च कर दे तो भी आप फ्लॉप ही रहेंगी, हम कभी नहीं देखेंगे। आपके वो फिल्मों पे 100-200 रुपए खर्च करने से बढ़िया है कि किसी गरीब को दान दे दो, पर Rhea Chakraborty की पिक्चर मत देखो।
मैम एक लास्ट सवाल कि जितने भी लोग हैं जो एस एस हैं और जो हमारे चैनल को डे वन से फॉलो कर रहे हैं Sushant Singh राजपूत के लिए, उन लोगों के लिए क्या संदेश, क्योंकि आए दिन हमें एक ना एक अपडेट मिल रही है सुशांत से रिलेटेड और ऐसा भी है और ये भी बातें सच हैं कि अभी तक ये केस बंद नहीं हुआ है और सीबीआई भी जांच कर रही है, एनसीबी भी जांच कर रही है और ईडी भी लगी हुई है।
मैं सिर्फ एक चीज कहना चाहूंगी कि पूरी कोशिश हो रही है, जिस तरह से अभी कुछ दिन पहले मैंने देखा कि भाई बहन दोनों बॉम्बे के खाक छान रहे थे, जगह जगह घूम रहे थे, उनको फ्लैट नहीं मिल रहा है रहने के लिए, उनको घर नहीं मिल रहा है रहने के लिए। तो कर्मा रिटर्न्स में सी, कर्मा ऐसी चीज होती है जो सामने आती है। तो चाहे Rhea Chakraborty हो, चाहे संदीप सिंह हो, चाहे संजय राउत हो, चाहे सारे लोग हो, लेकिन पीआर एजेंसीज बहुत एक्टिवली काम कर रही है। मैसी ऐसे सानियंस को तोड़ने के लिए, हमें मेंटली वीक करने के लिए, आप वीक मत होइए। सुशांत का केस चल रहा है, आप सीबीआई पे भरोसा रखिए, अपने सेंट्रल एजेंसी से भरोसा रखिए, हंड्रेड परसेंट कल्प्रिट जेल जाने वाले हैं। दो हज़ार इक्कीस न्याय का ही साल होगा।
धन्यवाद।